गुड इवनिंग बच्चों। न्यू लाइट के प्लेटफॉर्म से सीनियर टीचर फिजिक्स का और आपका मेंटोर मैं राजदीप श्रीवास्तव आपका स्वागत करता हूँ। और ये NEET वाला टेस्ट जो संडे को हुआ था उसके कुछ कंफ्यूजिंग क्वेश्चन को डिस्कस करने के लिए 10 के दम में हम लोग प्रेजेंट हैं। अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको। हमारे डायरेक्टर singh sir ने आप सबको ये अपॉर्चुनिटी दी है, तो thanks sir, आपने सारे बच्चों को पढ़ने का एक प्लेटफॉर्म अवेलेबल करा दिया है। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं। Consider the situation shown in the figure. The capacitor A has a charge Q on its where B is uncharged. The charge appearing on the capacitor B after a long time the switch is closed to. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और इसमें कुछ करना नहीं है, थोड़ा सा कॉमन सेंस है। अभी इस पे चार्ज Q है, इस पर माइनस Q है और उसके बाद हमने इसको ज्वाइन कर दिया। तो लेकिन बेटा कनेक्शन तो पूरा है नहीं, कनेक्शन तो पूरा है नहीं, तो इस सिचुएशन में कोई चार्ज फ्लो नहीं करेगा। हालाँकि ये दोनों कनेक्टेड हैं, लेकिन ये माइनस वाला चार्ज इसके अट्रैक्शन की वजह से ट्रांसफर नहीं होगा, क्योंकि ये बाउंड चार्ज है एक तरीके से। और वैसे भी गॉस लॉ लगाएँ तो कैपेसिटर की फेसिंग प्लेट पर दोनों तरफ चार्ज इक्वल एंड अपोजिट होते हैं, तो इसलिए हमारे पास ये चार्ज इधर फ्लो नहीं करेगा। और कई लोगों ने हो सकता है कि इसको पैरेलल कॉम्बिनेशन मान करके कॉमन पोटेंशियल कर दिया हो, बट ये पैरेलली कनेक्टेड नहीं है, क्योंकि ये दोनों प्लेट में आपस में कोई भी कॉन्सिक्वेंस नहीं है। तो चार्ज विल नॉट फ्लो और इस पे चार्ज हमेशा जीरो ही बना रहेगा। एक्चुअली ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है और इसमें आपको कैलकुलेशन की ज़रूरत नहीं थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, इसमें कैलकुलेशन है। In the figure shown charge on the left plate of the 10 microfarad capacitor, तो यहाँ पे माइनस थर्टी माइक्रोकूलम चार्ज है।
लेफ्ट प्लेट पर, और charge on the right plate of the 6 microfarad capacitor calculate करना है। तो अगर इसको हम देखते हैं, ये पोर्शन जा रहा है, तो आप ऐसा करिए, इस चार्ज को Q मान लीजिए और इस दोनों कॉम्बिनेशन पर ये टोटल चार्ज Q होने वाला है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिए सीरीज पैरेलल का है। मान लीजिए इस पे चार्ज Q1 है, इस पे चार्ज Q2 है, तो Q1 plus Q2 is equal to Q हो जाएगा। और इस पे कोई डाउट नहीं है, इस पे प्लस थर्टी होना है, यानी इस कैपेसिटर पर चार्ज थर्टी माइक्रोकूलाम है, तो Q1 plus Q2 is equal to thirty. और बेटा ये दोनों पैरेलल में, तो Q1 upon C one is equal to Q two upon C two, इनके वोल्टेज बराबर होंगे, तो Q1 upon Q two is equal to C one upon C two, और सी वन सिक्स है, सी टू फोर है, तो that is equal to six by four, यानी Q one upon Q two is equal to three by two, तो Q one into two by three Q equal to Q two. और हमें क्यू वन निकालना है। Charge on the right plate of the six microfarad capacitor लिखा है, तो इधर प्लस क्यू वन होगा और इधर माइनस क्यू वन होगा। इधर माइनस क्यू वन होगा, इधर प्लस क्यू वन होगा, क्योंकि ये माइनस है, इसी तरीके से ये डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो यहाँ पे क्यू टू की वैल्यू लिख दीजिए, Q one plus two by three Q one equal to thirty, तो five by three Q one is equal to thirty, तो Q one is equal to thirty into three by five, तो ये आ जाएगा एटीन, ये सिक्स चला जाएगा, तो माइनस एटीन इस पर रहेगा और प्लस एटीन इस पर रहेगा, तो फोर्थ आंसर इसका सही हो जाएगा। इसी तरीके से आप Q2 भी निकाल सकते हैं, इधर माइनस ट्वेल्व आएगा, इधर प्लस ट्वेल्व आएगा, क्योंकि दोनों का सम तो थर्टी है, एटीन इस पे हो गया तो इस पे ट्वेल्व बचा, और इस पे फिर इधर ऐसे ही होगा माइनस थर्टी और प्लस थर्टी, क्योंकि ये फिर इन दोनों के साथ सीरीज में है। सीरीज पैरेलल को यूज करना था और मेंशन नहीं है, कनेक्शन भी नहीं जोड़ा है, इसलिए ऐसा कंफ्यूजन हुआ। यहाँ आप मान लीजिए ये सिचुएशन इस टाइप की है कुछ, तो आपको ये पिक्चर क्लियर हो जाती। तो बढ़िया क्वेश्चन था ये, और 690 बच्चों का गलत हुआ है। अब ये देखिए, बहुत पुराना घिसा पिटा क्वेश्चन है। A one is equal to ten है, और ये जो वाई टू की इक्वेशन है इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं, ये एम्पलीट्यूड वाई टू बराबर है, इसको जरा ओपन कर लीजिए, five sine three pi t plus five under root three cos three pi t. अब इसका डिस्क्रिप्शन बहुत सारी बुक में दिया हुआ है, और अगर आपको नहीं याद है तो आप भी याद कर लीजिए कि y is equal to अगर a sine omega t plus b cos omega t है तो इसको लिखा जा सकता है under root a square plus b square sine omega t plus tan inverse b by a. मतलब इसका एम्पलीट्यूड ये बनेगा, तो इसका वाई टू का एम्पलीट्यूड बनेगा मेरे पास अंडर रूट ए स्क्वायर और प्लस बी यानी फाइव रूट थ्री का स्क्वायर। तो ये सेवेंटी फाइव हो गया, ये ट्वेंटी फाइव हो गया, तो ये टेन बचा। तो ए टू बराबर टेन आ गया और A one upon A two ten by ten यानी वन इज टू वन है। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल। सिक्स सेवेंटी सिक्स बच्चों ने गलत किया है। ये तुम्हारा लर्निंग फैक्ट है। किसी भी साउंड वेव को दो तरीके से लिखा जा सकता है, एक डिस्प्लेसमेंट के टर्म में और दूसरा प्रेशर के टर्म में, और दोनों में पाई का फेज पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है। जिस जगह डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है उस जगह प्रेशर और डेंसिटी मिनिमम होती है। Pressure is related to density, pressure ज़्यादा होगा डेंसिटी ज़्यादा है, प्रेशर कम होगा डेंसिटी कम है। जिस जगह डिस्प्लेसमेंट कम होगा उस जगह ये दोनों ज़्यादा होंगे। तो नोट्स, नोट्स का मतलब है जीरो डिस्प्लेसमेंट, ये वाला पार्टिकल डिस्प्लेस होता ही नहीं है, तो इस जगह प्रेशर और डेंसिटी मैक्सिमम होंगे। फर्स्ट आंसर। ये बहुत पुराना क्वेश्चन है और इसको सीधा फार्मूला लग जाता है टू एन वी अपॉन सी। तो टी दोनों ट्रेन की फ्रीक्वेंसी 240 है, वेलोसिटी 4 है और साउंड की स्पीड 320 है। तो ये जीरो से जीरो कट गया और ये 4 से 4 कट गया तो 6 आ जाएगा। ये फार्मूला कैसे आया अगर आपको ये देखना है तो इस यूट्यूब चैनल का जो प्रॉपर डिस्कशन है उसमें मैंने इसको जो भी ये क्वेश्चन था 6 नंबर पे बाकायदा इसको डिराइव किया है, तो वहाँ से फार्मूले का डेरिवेशन भी आप देख सकते हैं। और क्वेश्चन आए तो ऐसे इतनी देर में ये क्वेश्चन हो जाता है। तो और ये बेटर होगा कि उसको आप देख लें। ये रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड का क्वेश्चन है। दो वेव सेम एम्पलीट्यूड की है, ए वन बराबर ए, ए टू बराबर ए, और रिजल्टेंट नेट भी ए ही है। और हमें मालूम है कि A square equal to A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. अगर हम ए वन ए टू की जगह ए रख दें और ए नेट की जगह भी ए रख दें तो मेरे पास कॉस फाई बराबर माइनस वन बाई टू आ जाएगा, फाई बराबर वन ट्वेंटी आ जाएगा, जिसको रेडियन में टू पाई बाई थ्री लिख सकते हैं। तो ये सेकंड क्वेश्चन हो जाएगा, सेकंड आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट में आते हैं।
अब नंबर ऑफ बीट्स, इसमें तो कंफ्यूजन इसमें हुआ होगा, number of beats per minute दिया है, तो two pi N one is equal to five hundred, तो N one is equal to two fifty और two pi N two is equal to five hundred six, तो N two is equal to pi और यहाँ पे पाई, तो टू फिफ्टी थ्री। तो N one minus N two का मॉड जो नंबर ऑफ बीट्स होंगी कि टू फिफ्टी है, थ्री। अब ये थ्री बीट्स पर सेकेंड है और वो पूछ रहा है बीट्स पर मिनट, तो थ्री को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वन एट्टी आंसर आ जाएगा। मैक्सिमम जो बच्चों का गलत हुआ है वो पर मिनट जल्दी से नहीं देख पाए होंगे, और बस यही चीज़ है। अब फिर ये वही वाला क्वेश्चन है, equation of motion in the same direction are given by, तो ए वन बराबर ए है, टू ए है, और ए टू बराबर भी टू ए है, और दोनों के बीच में फेज डिफरेंस थीटा का है। आप कहेंगे माइनस थीटा है, इसमें से ये माइनस करोगे तो माइनस थीटा आएगा, प्लस थीटा आ जाएगा, इसकी वे इससे थीटा ज़्यादा है। तो ए वन यानी टू ए का स्क्वायर और ए टू यानी टू ए का square plus two into two A into two A into cos delta phi यानी कॉस थीटा, और ये एम्पलीट्यूड का स्क्वायर है, नेट एम्पलीट्यूड का। अब इसको सॉल्व करना है तो eight A square plus eight A square cos theta, तो eight A square one plus cos theta. अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो वन प्लस कॉस थीटा की वैल्यू होती है two cos square theta by two, trigonometry से होती है ये। तो अब इसको जब सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ये बन जाएगा sixteen A square cos square theta by two. यहाँ पर इसकी जगह ये वैल्यू रख दीजिए तो ए बराबर आ जाएगा four A cos theta by two. ये मेरे पास आंसर है।
वही वाला फॉर्मूला लग रहा है सुपरपोजिशन का। In stationary wave all particles between two nodes pass through the mean position at different times with different velocities, as different point times with same velocity, at the same time with equal velocity, at the same time with different velocity. तो ये नोड है और आपको मालूम है कि ये वाइब्रेट कैसे करती है। इनिशियल कंडीशन ये रहती है। अब मैं सक्सेसिव बता रहा हूँ, ये ऐसे जाएगी, फिर ऐसे जाएगी, फिर ऐसे जाएगी, ठीक है ना। सबकी फ्रीक्वेंसी सेम है, तो पार्टिकल की जो वेलोसिटी होती है मीन पोजीशन पर वो ए ओमेगा होती है, ओमेगा सेम है। ये सभी एक साथ पास होंगे, लेकिन एम्पलीट्यूड हर पार्टिकल का अलग अलग है, तो same time with different velocities pass हो जाएंगे। ये देखिए, in the figure shown after switch S is turned from A to B, the energy dissipated in the circuit in terms of capacity C and total charge Q is. तो हमारे पास ये कैपेसिटर चार्ज कर दिया गया है और वो कह रहा है कि इस पर चार्ज Q है और अभी ये कैपेसिटर डिस्कनेक्टेड है, इस पर कुछ पोटेंशियल होगा Q बाई C होगा और इस पर पोटेंशियल जीरो है। और जब हम इसको टर्न कर देंगे, A से B कर देंगे, तो ये हट जाएगा, ये दोनों पैरेलल में आ जाएंगे। और जब दो कैपेसिटर को हम ऐड करते हैं तो एनर्जी लॉस होता है half C one C two upon C one plus C two V one minus V two का स्क्वायर। तो one by two C into three C, चलो कायदे से लिख दें, C into three C upon C plus three C और क्यू अपॉन सी, इस पे तो जीरो था, माइनस जीरो का होल स्क्वायर। तो अब ये बनेगा कितना, देख लीजिए इधर वन बाई टू, ये थ्री सी स्क्वायर है, ये फोर सी है, तो थ्री सी अपॉन फोर, और इसका स्क्वायर करेंगे तो Q square upon C square, तो थ्री अपॉन एट सी और क्यू स्क्वायर। तो फर्स्ट आंसर इसका आ रहा है, ये दोनों में एनर्जी लॉस हो जाएगा। सबसे शॉर्टेस्ट तरीका यही। तो ये बेटा दस मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन थे, डिफिकल्ट तो नहीं, ये वो क्वेश्चन थे जो कि गलत हुए लोगों से। एक्चुअली है क्या कि मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन तो बच्चे करते नहीं है ना, तो वो छूट जाते हैं। तो ये वो क्वेश्चन थे जिसको आप करते भी हैं, गलत भी हो जाते हैं, तो इनको एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गलत करना ज़्यादा बड़ा पाप है छोड़ने से। छोड़ेंगे तो कुछ नहीं होगा, उसका नंबर नहीं मिलेगा। गलत करेंगे तो उसका तो नंबर नहीं मिलेगा, और माइनस वन की वजह से जो सही किया है उसका भी थोड़ा सा पार्ट ख़त्म हो जाता है। तो ध्यान रखो बच्चों, क्वेश्चन गलत नहीं करना है, इसीलिए ये दस का दम चल रहा है। तो अगले फिर दस के दम में आपसे मिलते हैं। Thank you.
Hello everyone, new light के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं आपका केमिस्ट्री मेंटर रवि उत्तम। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमारे प्रिय doctor S P singh sir का स्लोगन, अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको। इसी के तहत हम आज आपके सामने 10 का दम सीरीज में 12 फरवरी को आयोजित NEET टेस्ट 16 के 10 मोस्ट डाउटफुल क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। चलिए, तो हम लोग one by one 10 question discuss करेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट, चलो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड करना है। एसिटिलीन, एसिटिलीन की रिएक्शन 1 मोल H2 से कराएँ और किसकी प्रेजेंस में, पैलेडियम और बेरियम सल्फेट और क्विनोलिन। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि ए विल बी क्या होगा, cis alkene, trans alkene, cis alkane, none. तो चलो देखते हैं, हमने लिया सी एच और ये C H triple bond C H, और इसमें हम लोग 1 मोल H2 का एडिशन कराने जा रहे हैं। तो बताओ यहाँ पर 1 मोल H2 का एडिशन कराएँगे तो ये एक पाई बॉन्ड टूट जाएगा, ये ऐड यहाँ पर हो जाएगा और ये बॉन्ड टूट जाएगा। तो बताओ क्या यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पर एथिलीन का फॉर्मेशन हुआ है। अब बताओ ये एथिलीन क्या ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगी? अगर ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो होने के लिए हर कार्बन, हर डबली बॉन्डेड कार्बन से अटैच ग्रुप दोनों क्या होने चाहिए? डिफरेंट। यहाँ पर क्या है? दोनों सेम। तो बताओ क्या ये जीआई शो होगी कि नहीं होगी? तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में शो नहीं करेगा। अब बताओ ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो नहीं करेगा तो यहाँ पर सिस एंड ट्रांस की बात कहना गलत है, क्योंकि ज्योमेट्रिकल आइसोमर जो शो कर सकता है उसी के बाद, उसी के बारे में हम लोग सिस और ट्रांस की बात करेंगे। लेकिन जो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर ही नहीं शो कर रहा तो क्या हम लोग सिस और ट्रांस की बात करेंगे? तो आंसर कौन सा हो जाएगा? सिस ट्रांस की बात हम लोग करेंगे ही नहीं। आंसर कौन सा हो जाएगा? नन। अब ध्यान दो, लेकिन हम लोग पढ़ते हैं कि बैरियम सल्फेट और पीडी जब लेते हैं और हाइड्रोजनेशन करते हैं तो बताओ इसी रिएजेंट को क्या बोलते हैं हम लोग? लिंडलायर कैटलिस्ट, लिंडलायर कैटलिस्ट। तो लिंडलायर कैटलिस्ट और Lindlar catalyst cis alkene formation करता है, सिस एल्कीन, लेकिन तब जब वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करे तभी सिस एल्कीन बनाएगा। तो चलो ये वाला। अब एक जगह एक हम लोग यहाँ पर और एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे कि अगर हम लोग बर्च रिडक्शन करें, बर्च रिडक्शन यानी H2 के साथ हम लोग क्या लें, sodium with liquid ammonia, liquid ammonia, तो ये यहाँ पर भी एल्कीन बनेगी, लेकिन यहाँ पर कौन सी एल्कीन बनेगी, ट्रांस एल्कीन। लिंडलायर कैटलिस्ट के केस में सिस एल्कीन, लेकिन जब जीआई शो करता हो तब। लेकिन अगर हमने बर्च रिडक्शन किया तो सोडियम के साथ लिक्विड अमोनिया यहाँ पर लेंगे और क्या बनेगा, ट्रांस एल्कीन। तो इसको याद करने का तरीका क्या है, जैसे हम लोग बायो में याद करते हैं बीटी कॉटन, तो बी से, बी से हम लोग याद करेंगे बर्च रिडक्शन और T for trans alkene. Clear है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पर देखो जरा दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। स्टेटमेंट वन ये कह रहा है कि ये बेंजीन की अगर हाइड्रोजनेशन कराएँ in the presence of nickel and heat, तो बताओ यहाँ पर क्या बना है, साइक्लोहेक्सेन। तो सही है, यहाँ पर तीन पाई बॉन्ड दिख रहे हैं, तो तीन पाई बॉन्ड, तो तीन हाइड्रोजन का यहाँ पर क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा in the presence of nickel catalyst. तो बताओ क्या बनेगा, साइक्लोहेक्सेन। क्लियर है? बताओ ये एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक, तो ये क्या है, नॉन एरोमेटिक। तो साइक्लोहेक्सेन में कितने पाई बॉन्ड, तो पाई बॉन्ड की संख्या कितनी होगी, जीरो। चलो यहाँ स्टेटमेंट टू देखें, ये बेंजीन की रिएक्शन हमने किसे कराया, थ्री सी एल टू, और साथ में यहाँ पर ले रहे हैं क्या, प्लेटिनम, और बना क्या रहे हैं, बेंजीन हेक्साक्लोराइड। तो बताओ क्या यहाँ पर प्लेटिनम होता है क्या? नहीं, यहाँ पर लेते हैं हम लोग सनलाइट और साथ में हीट करते हैं। तो अगर यहाँ प्लेटिनम ना लिया होता, क्या लेता, सनलाइट के साथ हीट करा होता, तो ये हमारा प्रोडक्ट सही होता। क्या बेंजीन हेक्साक्लोराइड प्रोडक्ट बनता। अच्छा बताओ बेंजीन हेक्साक्लोराइड को हम लोग क्या ट्रिपल सिक्स भी बोलते हैं? ट्रिपल सिक्स इसलिए क्योंकि यहाँ पर हर जगह हाइड्रोजन है एक, तो बताओ छह कार्बन, छह हाइड्रोजन और छह क्लोरीन, तो बताओ क्या इसको ट्रिपल सिक्स बोलते हैं? इसी को हम लोग बोलते हैं गैमेक्सीन। तो B H C benzene hexachloride, triple six या गैमेक्सीन, और ये एक तरह का क्या है, इंसेक्टिसाइड। तो बेंजीन हेक्साक्लोराइड में नाम है बेंजीन, बट यहाँ पर कोई भी पाई बॉन्ड नहीं है। तो पाई बॉन्ड कितने हो गए यहाँ पर, जीरो। बताओ ये बेंजीन हेक्साक्लोराइड एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक? तो ये है नॉन एरोमेटिक है, और इसको यूज करते हैं एज ए इंसेक्टिसाइड। क्लियर है? अच्छा यहाँ पर एक चीज बताओ, एक होता है हेक्साक्लोरोबेंजीन, हेक्साक्लोरोबेंजीन, तो अगर हम लोग बेंजीन की रिएक्शन किससे कराएं तो हेक्साक्लोरोबेंजीन बने, हेक्साक्लोरोबेंजीन। तो यहाँ पर हमें रिएजेंट क्या लेना चाहिए, तो रिएजेंट हमें यहाँ पर लेना है सी एल टू, और यहाँ पर कितने सी एल, सिक्स, और साथ में यहाँ पर लेना है एनहाइड्रस A L C L three, और जो कंडीशन है रिएक्शन की वो होनी चाहिए डार्क एंड कोल्ड, तब बनता है हेक्साक्लोरोबेंजीन। और इसकी स्ट्रक्चर देखो जरा क्या है हेक्साक्लोरोबेंजीन की। यहां पर बेंजीन तो होती ही होती है, और सिक्स क्लोरीन यहां पर हाइड्रोजन रिप्लेस करके क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। और फार्मूला अगर लिखें C six C L six, तो ये क्या है, हेक्साक्लोरोबेंजीन। अब बताओ हेक्साक्लोरोबेंजीन एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक? तो ये यहां पर बेंजीन है, तो बताओ क्या ये एरोमेटिक होगा? हाँ, ये एरोमेटिक होगा। क्लियर है? तो हम लोगों ने तीनों डिस्कस कर लिया। साइक्लोहेक्सेन कैसे बनाते हैं, hydrogenation in the presence of nickel. अच्छा यहाँ पर निकिल के साथ पैलेडियम भी ले सकते हो और प्लेटिनम भी ले सकते हो और निकिल भी ले सकते हो, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हम लोगों ने तीनों चीज डिस्कस कर लिया। बेंजीन हेक्साक्लोराइड कैसे बनेगा, तो सनलाइट की प्रेजेंस में क्लोरिनेशन कराएंगे, और ये एक तरह की क्या है, एडिशन रिएक्शन है, यहाँ पर हाइड्रोजनेशन है, और ये क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, ईएसआर है। ये वाला बेंजीन हेक्साक्लोराइड में ईएसआर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर फिर से स्टेटमेंट, अच्छा इसमें आंसर कौन सा होगा, तो यहां पर ये वाला स्टेटमेंट सही था और ये स्टेटमेंट क्या था, गलत था, इसकी वजह से, क्योंकि यहाँ प्लेटिनम दिया था। तो स्टेटमेंट वन सही, स्टेटमेंट टू रॉन्ग, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, statement one correct but statement two incorrect, तो आंसर हो जाएगा सेकंड। चलो next, statement one, aromatic hydrocarbon burn with sooty flame. Sooty flame का मतलब धुएं, बहुत ज्यादा काला धुआं के साथ अगर कोई जल रहा है तो वो क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड है। तो एरोमेटिक कंपाउंड सूटी फ्लेम के साथ जलते हैं, बात सही है। नेक्स्ट, एरीन, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन को हम लोग क्या बोलते हैं, एरीन। तो aromatic hydrocarbon characterised by electrophilic addition. तो यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन बेंजीन जो होती है या एरोमेटिक कंपाउंड, वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन नहीं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कैरेक्टरिस्टिक। हाँ, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन दे भी सकते हैं, लेकिन इन जनरल अगर बात करें वो कौन सी रिएक्शन देते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो क्या यह स्टेटमेंट गलत हो गया? तो स्टेटमेंट वन सही है और स्टेटमेंट टू रॉन्ग है। तो बताओ statement one correct but statement two is incorrect, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। क्लियर है? नेक्स्ट, इसको 765 क्वेश्चन, 765 बच्चों ने गलत किया इसको। चलो नेक्स्ट, चलो यहां पर देखो दिया हुआ है अल्कोहल और क्या साथ में दिया हुआ है, कंसंट्रेट H two S O four के साथ हीट कर दिया है। तो बताओ क्या ये acid catalysed, acid dehydration, dehydration of alcohol, तो ये रिएक्शन कौन सी है, acid catalysed dehydration of alcohol. और यहां पर ध्यान रखना, जब भी, भी acid catalysed dehydration of alcohol होगा तो बताओ क्या ये एसिड H प्लस देगा और ये H प्लस OH पर अटैक करेगा और ये बन जाएगा OH टू प्लस। और जैसे OH टू प्लस बनेगा बताओ इसका माइनस आई क्या होता है, बहुत ज्यादा, और ये माइनस आई बहुत ज्यादा होगा तो बताओ क्या ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने लगेगा और बताओ क्या ये वाटर मॉलिक्यूल निकल जाएगा। अब वाटर मॉलिक्यूल निकल जाएगा, बताओ बनेगा क्या, कार्बोकैटायन। तो सबसे पहले यहाँ पर डिहाइड्रेशन ऑफ एल वाटर, मतलब यहाँ वाटर का मॉलिक्यूल निकलेगा और क्या बनेगा, कार्बोकैटायन। फिर इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, कार्बोकैटायन का रीअरेंजमेंट। अब जब कार्बोकैटायन मोर स्टेबल पोजीशन पर पहुंच जाएगा, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसकी बीटा पोजीशन पर क्या कर, H प्लस रिमूव कर देंगे। अब बीटा से H प्लस रिमूव करने के बाद क्या बन जाएगी, मोर स्टेबल एल्कीन। तो बताओ इसका फाइनल प्रोडक्ट क्या होगा, एल्कीन। तो यहां पर देखो जरा, ये तो एल्केन है, चौथा ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। क्लियर है? तो चलो अब इसको हम लोग एक एक सॉल्व करते हैं मैकेनिज्म से। यहां पर देखो जरा, एक कार्बन है और उससे तीन मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, ये सी एस थ्री, ठीक है, फिर यहाँ पर कार्ब, इसके आगे कार्बन है और वही क्या कार्बोकैटायन बन गया। फिर इसके बाद ये सी एच और आगे क्या है सी एच थ्री, ये हमारा कार्बोकैटायन बन गया जब वाटर मॉलिक्यूल निकल जाएगा। इसके बाद ध्यान देना, यहाँ पर जो वाटर है, जो कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर है वो एक्ट एज कैटलिस्ट है। तो बताओ क्या यहाँ पर एच प्लस इसका यूज हो गया वाटर में, तो क्या हमें ए, जो मीडियम है उसको एच प्लस वापस देना पड़ेगा? तो यही यहाँ पर हम लोग एच प्लस वापस देंगे, लेकिन पहले क्या कराएँगे, रीअरेंजमेंट। तो बताओ क्या ये टू डिग्री कार्बोकैटायन, यहाँ पर क्या अगर ये मिथाइल शिफ्टिंग हो जाए तो बताओ क्या टू थ्री टू डिग्री से थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बन जाए, तो यहाँ पर बनेगा और ये सी एच थ्री। क्लियर है? अब ये देखो जरा टू डिग्री से थ्री डिग्री कार्बोकैटायन मोर स्टेबल बन गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर तीन और तीन छह और एक सात, सात अल्फा हाइड्रोजन यानी हाइपर कंजुगेशन इसके क्या है, ज्यादा है। तो बताओ ये मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है। अब मोर स्टेबल कार्बोकैटायन जब पहुँच जाते हैं, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उस कार्बोकैटायन की बीटा पोजीशन, अगर इसको अल्फा मान लें तो बगल वाले को क्या बीटा, तो बीटा से हम लोग क्या निकाल देंगे एच। बताओ यहाँ से अगर यहाँ से निकालें, यहाँ, यहाँ से निकालें, एक ही बात है एच, लेकिन यहाँ से निकालें अलग बात है। तो बताओ क्या यहाँ से एक प्रोडक्ट, तो ये एल्कीन अगर बनाएँ तो क्या लेस स्टेबल होगी, लेकिन अगर यहाँ से ये वाला एच निकाल दें तो बताओ क्या एल्कीन हमारी यहाँ पर बनेगी और वो होगी मोर एल्काइलेटेड, यानी कि यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन क्या होंगे बहुत ज्यादा, और ये मोर स्टेबल एल्कीन बनेगी। क्यों? क्योंकि तीन अल्फा, तीन अल्फा हाइड्रोजन छह, तीन नौ, तीन बारह, बारह अल्फा हाइड्रोजन होंगे। तो बताओ क्या ये मोर स्टेबल एल्कीन, तो बताओ आंसर कौन सा हो गया, फाइनल एल्कीन ये होगी। तो देखो यहाँ पर क्या कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, इसके एक तरफ मिथाइल है, एक तरफ दो मिथाइल है, तो गलत हो गया। यहाँ पर देखो जरा कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, इसके भी एक तरफ दो, दो मिथाइल और इसके भी एक तरफ दो मिथाइल, तो आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। क्लियर है? नेक्स्ट चलो 80 नंबर क्वेश्चन, इसको 700 लोगों ने गलत किया। अब देखो जरा क्या गलती हुई होगी। यहाँ पर देखो जरा एल्काइन दिया हुआ है और एल्काइन की रिएक्शन एस से करा रहे हैं, तो क्या सिस एल्कीन बना है, और सिस एल्कीन बना यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजिनेशन हुआ है। अरे एल्काइन से एल्कीन बनने का मतलब क्या है, हाइड्रोजिनेशन। और यहाँ भी देखो जरा हाइड्रोजिनेशन, तो यहाँ पर सिस एल्कीन बन रही है और यहाँ पर ट्रांस एल्कीन। अब देखो जरा यहाँ पर अगर सही से लिखा जाता तो यहाँ पर इनको लिखना चाहिए था हाइड्रोजन विद एक्स, और यहाँ पर क्या लिखना चाहिए था एच टू विद वाई।
बिना हाइड्रोजनेशन के वहां पर कैसे पहुंच जाएगा? और यहाँ एक्स में यहाँ पर कहीं पर हाइड्रोजन का जिक्र ही नहीं है, तो क्या यहाँ पर हाइड्रोजन लिखना पड़ेगा? अब देखो जरा, यहाँ पर सिस एल्कीन बन रही है और सिस एल्कीन बनने के लिए हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, लिंडलार कैटलिस्ट। लेकिन अगर ट्रांस एल्कीन के लिए क्या पढ़ा, बर्च रिडक्शन, यानी सोडियम विद लिक्विड अमोनिया, यानी कि ये जो वाई है वो क्या होगा, सोडियम के साथ लिक्विड अमोनिया। तो देखो जरा, ये एक्स है, ये वाई है, तो बताओ क्या ये वाई क्या यहाँ पर सोडियम विद लिक्विड अमोनिया है? नहीं है। यहाँ पर सोडियम विद लिक्विड अमोनिया और सोडियम लिक्विड अमोनिया, यहाँ पर सोडियम लिखा ही नहीं, तो सोडियम विद लिक्विड अमोनिया ये वाई हो गया, और एक्स क्या होगा, लिंडलार कैटलिस्ट। और लिंडलार कैटलिस्ट क्या होता है, H2 के साथ हम लोग क्या लेना पड़ेगा, PD with BaSO4 लो या PD के साथ CaCO3। तो बताओ PD के साथ क्या लिया है, कैल्शियम कार्बोनेट, तो ये क्या लिंडलार कैटलिस्ट और ये बर्च रिडक्शन, तो आंसर कौन हो जाएगा, ये। अब देखो तुम लोगों से यहाँ गलती क्या हुई होगी, यहां पर देखो जरा पीटी के साथ BaSO4 लिख दिया और लिक्विड अमोनिया, तो भैया पीटी के साथ नहीं पीडी के साथ BaSO4 होता है, तब ये होगा लिंडलार कैटलिस्ट। तो बताओ क्या यहां पर गलती यही हुई है तुम लोगों से, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो गया, ये। नेक्स्ट, अब देखो जरा यहां पर एसिटिलीन लिया हुआ है और इसकी कराया है ओजोनोलिसिस। एसिटिलीन की रिएक्शन कराया है ओजो, एसिटिलीन का कराया है ओजोनोलिसिस। और देखो यहां पर जिंक डस्ट लिखा हुआ है, तो बताओ अगर जिंक डस्ट ना लिखता, केवल O3 प्लस वाटर लिखा होता तो ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस, अगर यहां पर जिंक डस्ट भी लिख दिया तो वो क्या हो जाएगी, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस। क्लियर है। अब ध्यान दो, यहां पर मैंने ये मैंने लिखा, अब जब इसकी ओजोनोलिसिस कराते हैं तो ध्यान रखना एल्काइन के केस में हम लोग क्या करते हैं, दो, दोनों पाई बॉन्ड तोड़ देते हैं और दोनों पाई बॉन्ड तोड़ देते हैं और दोनों तरफ एक एक लड्डू पकड़ा देते हैं, मतलब ऑक्सीजन। तो बताओ क्या ये डबल बॉन्ड तोड़ोगे तो ये बन क्या गया, सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच पहले से ही था, फिर ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच, यानी कि ग्लाई ऑक्सल, ग्लाई ऑक्सल बन गया। क्लियर है। ध्यान दो, एसिटिलीन की रिएक्शन जब ओजोनोलिसिस कराते हो, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस नहीं, यहां पर रिडक्टिव ओजोनोलिसिस है, तो हम लोग यहीं पर एल्डिहाइड पर ही रोक देंगे। अब देखो जरा यहां पर तरीका क्या है कि दो पाई बॉन्ड तोड़ना है और दोनों तरफ एक एक लड्डू पकड़ा देना है, यानी कि ऑक्सीजन जोड़ देना है। तो बताओ क्या ये सी एच ओ इधर भी हो गया, सी एच ओ इधर, यानी बन क्या गया, ग्लाई ऑक्सल। अब देखो जरा सेकेंड स्टेप में क्या जिंक से रिएक्शन करा दी, यानी रिड्यूसिंग, ये क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट। रिड्यूसिंग एजेंट बताओ क्या एल्डिहाइड रिड्यूस होके क्या बनेगा, अल्कोहल, और ये भी क्या बन जाएगा, अल्कोहल। तो बताओ बनेगा क्या, ये अल्कोहल रिड्यूस हो गया क्या, C H two O H, और ये बन जाएगा C H two O H, ये बन गया ग्लाइकॉल। तो फाइनल प्रोडक्ट कौन हो जाएगा, C H two O H, C H two O H यानी ग्लाइकॉल। आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट। क्लियर है। नेक्स्ट, अब देखो जरा, यहां पर arrange the following compound in order of their decreasing reactivity with ESR. Electrophilic substitution के लिए डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी बताना है। तो ध्यान दो, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए यानी reactivity of ESR directly proportional होता है plus M plus H plus I, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है माइनस एम माइनस एच और माइनस आई। क्लियर है? यानी कि प्लस वाले, प्लस इफेक्ट वाले ईएसआर की रिएक्टिविटी को बढ़ाएंगे और माइनस इफेक्ट वाले ईएसआर की रिएक्टिविटी को घटाएंगे। चलो यहां पर देखो जरा, तीन चीजें दी हुई हैं। क्लोरोबेंजीन, तो मैंने यहां पर क्लोरोबेंजीन बना दिया। दूसरा टू फोर डाई नाइट्रोक्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन तो बना दिया मैंने, टू एनओ टू और फोर, तो टू फोर डाई नाइट्रोक्लोरोबेंजीन। तीसरा है पैरा नाइट्रोक्लोरोबेंजीन, तो मैंने तीसरा बनाया, ये तो मैंने क्लोरोबेंजीन बनाया, पैरा पर नाइट्रो लगा दिया, पैरा नाइट्रोक्लोरोबेंजीन। अब देखो जरा, यहां पर ये माइनस आई, ठीक है, हाँ इसका प्लस, प्लस एम भी शो करता है, बट ज्यादा डोमिनेटिंग इफेक्ट कौन है इसका, हैलोजन का, माइनस आई, तो हम लोग माइनस आई लिखेंगे। ये क्या है, माइनस आई, ये क्या है, माइनस एम, ये क्या है, माइनस आई, और ये क्या है, माइनस एम। अब देखो जरा, यहां पर एक केवल माइनस इफेक्ट है, यहां पर यह भी क्या है, माइनस एम, यहां दो, दो तो माइनस एम, एक माइनस आई, यानी माइनस इफेक्ट वाले ज्यादा हैं, और यहां माइनस इफेक्ट वाले दो हैं, तो माइनस इफेक्ट दो, माइनस इफेक्ट तीन, माइनस इफेक्ट एक। तो बताओ क्या रिएक्टिविटी को ये बहुत ज्यादा घटा देगा, तो सबसे पीछे ये होगा, उससे आगे कौन सा होगा, दो, दो माइनस इफेक्ट वाले, फिर सबसे आगे कौन होगा, क्लोरोबेंजीन। तो बताओ क्लोरोबेंजीन क्या ए है, तो सबसे आगे कौन होगा, ई, ई एस आर में ए, यहां पर ए है, इसके बाद कौन होगा, सी, तो ये, इसके बाद सबसे पीछे कौन होगा, बी, तो आंसर कौन हो जाएगा, फोर्थ। क्लियर है? चलो नेक्स्ट, अब देखो जरा, यहां पर एक प्रोपाइन दी हुई है, ठीक है, इसकी रिएक्शन हम लोग करा रहे हैं, यानी हाइड्रोबोरेशन, फिर क्या करा रहे हैं, ऑक्सीडेशन। क्लियर है? यानी हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, इसे बोलते हैं एचबीओ रिएक्शन, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। यहां पर देखो जरा, एच जी एस ओ फोर और साथ में क्या लिया है, एच टू एस ओ फोर, यानी अगर हम लोग मर्क्यूरिक सॉल्ट ले लें और साथ में क्या ले लें, एच टू एस ओ फोर, तो उसका प्रोडक्ट ए बोल रहा है, इसके प्रोडक्ट को बोल रहा है बी। तो ध्यान देना, जब भी तुम्हारे पास मर्क्यूरिक सॉल्ट हो और साथ में क्या लिया हो एच टू एस ओ फोर, तो यहाँ पर क्या होगा, वाटर का एडिशन, यानी इसका एडिशन कहाँ होगा, यहाँ पर वाटर का एडिशन। और जो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में भी क्या होता है, वाटर का एडिशन। लेकिन ध्यान रखना इसके केस में मार्कोनिकॉफ रूल से एडिशन होगा और यहाँ पर एंटी मार्कोनिकॉफ रूल से एडिशन होगा। यहाँ एंटी मार्कोनिकॉफ से वाटर का एडिशन, यहाँ पर मार्कोनिकॉफ से वाटर का एडिशन। अब मार्कोनिकॉफ क्या होता है, निगेटिव पार्ट वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या कम हो, और एंटी मार्कोनिकॉफ में निगेटिव पार्ट वहाँ जहाँ हाइड्रोजन की संख्या ज्यादा हो। चलो एक बार हम लोग पहले ए बना लें, C S three C triple bond C H, ये है। अब देखो जरा, तो बताओ यहाँ पर हाइड्रोजन हम लोग किससे, मार्कोनिकॉफ से जुड़ेंगे, जोड़ेंगे किसको, वाटर को। वाटर को हमने तोड़ दिया H प्लस और OH माइनस में। तो बताओ निगेटिव पार्ट क्या OH माइनस हो गया, और निगेटिव पार्ट कहाँ जोड़ना है, जहाँ हाइड्रोजन कम हो। बताओ हाइड्रोजन कहाँ, यहाँ पर कम है, तो बताओ क्या एक पाई तोड़ा हमने, तो बताओ क्या यहाँ पर OH हमने जोड़ दिया। अब ये H प्लस कहाँ जोड़ोगे, यहाँ, क्या ये बन गया। अब देखो तो इसको हम लोग क्या डबल ट्रिपल बॉन्ड को डबल कर दें, तो ये हम लोग हटा रहे हैं, तो ये क्या डबल बॉन्ड हो जाएगा और ये हो जाएगा सी एच टू। क्लियर। अब ध्यान दो, जब भी, भी डबली बॉन्डेड कार्बन पर OH आ जाए तो क्या ये इनॉल फॉर्म है, यानी ईन पर ऑल है, ठीक है, तो इनॉल है, और इनॉल फॉर्म लेस स्टेबल होता है, मोस्ट, मोस्ट स्टेबल फॉर्म होता है कीटो फॉर्म। तो क्या इनॉल कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कीटो फॉर्म में। तो बताओ कीटो फॉर्म में कैसे, जो H है वो कहाँ पोजीशन, थर्ड पोजीशन में जाता है, डबल चेंज हो जाता है सिंगल में, सिंगल चेंज होता है डबल में। तो बताओ क्या इसका टॉटोमराइजेशन अगर कर देंगे तो C S three C double bond, क्योंकि ये सिंगल है डबल हो जाएगा, और O, और ये डबल है तो ये क्या हो जाएगा सिंगल, और ये H यहाँ पर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा सी एच थ्री, और क्या बन गई एसीटोन। क्या बन गया एसीटोन, यानी ए हमारा क्या है एसीटोन। चलो देखें दें, तो ये एसीटोन नहीं है, ये एसीटोन नहीं है, तो आंसर एक और तीन तो नहीं होंगे। यहाँ पर देखो जरा, ये आंसर कौन सा है, ये एसीटोन है, तो बताओ आंसर कौन सा हो जाएगा सेकंड। लेकिन चलो अब हम लोग को बी भी बताना है कि बी क्या है, तो ये हटा दें, ठीक है। चलो अब देखो जरा, इसी का हम लोग क्या करें, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। तो C H three C triple bond C H ये है, इसका हमें कराना है हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। तो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में वाटर का एडिशन एंटी मार्कोनिकॉफ से, तो बताओ क्या यहाँ पर H प्लस है और OH माइनस है, तो निगेटिव पार्ट वहाँ जहाँ हाइड्रोजन ज्यादा है, तो यहाँ पर OH जुड़ जाएगा और इधर H जुड़ जाएगा और ये डब ट्रिपल बॉन्ड हो जाएगा सिंगल। तो हम इसको ट्रिपल को सिंगल कर दे रहे हैं, ट्रिपल को हमने डबल कर दिया ये, ठीक। अब फिर से, अब फिर से देखो जरा टॉटोमराइजेशन होगा, क्या डबली बॉन्डेड कार्बन यानी एल्कीन पर ऑल है यानी इनॉल है, और इनॉल है तो इनॉल का क्या हो जाएगा टॉटोमराइजेशन और बन जाएगा कीटोफॉर्म। तो बताओ क्या फिर से H थर्ड पोजीशन पे आ गया, डबल सिंगल में सिंगल डबल में, तो ये टॉटोमराइज होके क्या बन जाएगा सी एच थ्री और ये बन जाएगा सी एच टू और ये सी एच ओ, क्योंकि ये डबल बॉन्ड हो जाएगा, और ये क्या सी एच ओ, तो C H three C H O, ठीक है। तो ये बन गया propanal, C H three C H two C H O, propanal. तो बताओ क्या ये जो बी है वो क्या प्रोपेनल ही यहां पर लिखा हुआ है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा, सेकंड। क्लियर है। नेक्स्ट, अब यहां पर देखो जरा, which of the following electronic displacement effect depend on attacking reagent, यानी कि कौन सा इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट अटैकिंग रिएजेंट की प्रेजेंस में होता है। तो बताओ क्या अगर अटैकिंग रिएजेंट नहीं होगा तो वो नहीं होगा, अगर है तो होगा, इसका मतलब ये परमानेंट है कि टेम्परेरी है, यानी टेम्परेरी है क्योंकि अटैकिंग रिएजेंट की प्रेजेंस पर ही हो रहा है तो वो टेम्परेरी इफेक्ट है। और इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, परमानेंट, मीजोमेरिक होता है परमानेंट। तो बताओ क्या इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट यहां पर कैसा होता है, टेम्परेरी, और इसी टेम्परेरी इफेक्ट को ही हम लोग यहां पर क्या बोल रहे हैं, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। ये केवल और केवल कब होता है, जब अटैकिंग रिएजेंट होगा, जब क्या हो, अटैकिंग रिएजेंट हो। तो आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। इसको भी पांच सौ सत्तासी बच्चों ने गलत किया। Next, which of the following yield both alkane and alkene, ऐसा कौन सा रिएक्शन है जिससे हम लोग एल्कीन और एल्केन भी बना सकते हैं। तो बताओ यहां पर क्लीमेंसन रिडक्शन है, क्लीमेंसन रिडक्शन ध्यान रखना एल्डिहाइड कीटोन को क्या बना देता है, एल्केन। तो ये बताओ क्या एल्केन बनाने का मेथड है, तो ये गलत हो गया। ओजोनोलिसिस में हम लोग एल्डिहाइड कीटोन बनाते हैं, ओजोनोलिसिस से क्या बनाते हैं, एल्डिहाइड कीटोन, तो ये भी एल्केन और एल्कीन बनाने का मेथड नहीं है। वुड्स रिएक्शन, वुड्स रिएक्शन देखो क्या होती है, हम लेते हैं यहां पर क्या एल्काइल हैलाइड और लेते हैं हम लोग क्या सोडियम, और दो मोल सोडियम लेते हैं, और यहां पर एल्काइल हैलाइड के क्या दो मोल लेते हैं, तो ये बन गया आर और ये एक्स, और इसकी रिएक्शन किससे करा देते हैं, सोडियम तो ले ही लिया हमने, और ये in the presence of dry ether.
तो ध्यान देना, ये NaX निकल जाता है और आर फ्री रेडिकल और आर फ्री रेडिकल, यहाँ फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होती है, तो बताओ R free radical R free radical क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा और ये बन जाएगी हमारी सिमेट्रिकल एल्केन। क्लियर है? तो बताओ क्या यहाँ पर वुर्ट्ज रिएक्शन में सिमेट्रिकल एल्केन बनाने, बनाते हैं हम लोग, तो ये वुर्ट्ज रिएक्शन भी नहीं होगी। तो आंसर कौन सा हो गया, कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस। तो चले देखते हैं कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस कैसे एल्केन बना सकते हैं, कैसे एल्कीन बना सकते हैं। कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस में हम लोग लेते हैं सोडियम सॉल्ट, कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम सॉल्ट। तो मैंने जैसे ले लिया C H three C double bond O N A, ठीक है। इसकी जब हम इलेक्ट्रोलिसिस कराते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस यानी कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस, कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस, तो ध्यान देना ये बॉन्ड यहां तोड़ो C H three free radical, और इसके यहां पर एक मोल लेते हैं कि दो, दो मोल यूज होते हैं। तो बताओ क्या ये C H three free radical और C H three free radical क्या यहां पर मिलके C H three C H two बन जाएगा, C H three C H three बन जाएगा, यानी एल्केन बन जाएगा। तो क्या इससे हम लोग एल्केन बना सकते हैं? अब देखो जरा एल्कीन कैसे बना सकते हो। हम लोग डाई कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट ले लें, C H, C H two C double bond O N A, ये मैंने डाई कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट ले लिया। अब बताओ क्या हमें यहां पर फ्री रेडिकल, ये बॉन्ड तोड़ेंगे फ्री रेडिकल, और बताओ क्या यहां पर एल्कीन फॉर्म हो जाएगा। तो बताओ ये क्या बन गया, एथिलीन। क्लियर है? तो हम लोगों ने एल्कीन भी बना लिया। अगर यहां पर पहले से ही डबल बॉन्ड होता तो बताओ अगर एक हाइड्रोजन यहां से कम कर देते और तो यहां पर डबल बॉन्ड पहले से होता। अब बताओ ये अगर तोड़ोगे तो फ्री रेडिकल, तो क्या यहां पर ट्रिपल बॉन्ड यानी एल्काइन भी बना सकते हैं, यानी कि कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस से एल्केन, एल्कीन, एल्काइन तीनों का फॉर्मेशन किया जा सकता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट। तो कंप्लीट हो गया दस क्वेश्चन। थैंक यू बच्चों।
हेलो बच्चों, न्यू लाइट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूँ दस का दम का सेशन। और प्यारे बच्चों, आज हम लोग का पेपर है all India NEET T-16, जो कि बारह फरवरी दो हज़ार तेईस को हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन में दोनों कंडक्ट हुआ था। सबसे पहले तो अपने सीनियर साथी डॉक्टर शैलेंद्र सर, सुधीर कटियार सर को विशेष धन्यवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने इस पेपर का बखूबी बहुत ही शानदार एक्सप्लेन किया है। उन सभी, उन सभी दोनों टीचर्स को मेरी तरफ से विशेष धन्यवाद। और उसके बाद आप सभी बच्चों को भी देना चाहेंगे जिन्होंने पेपर में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, और आशा उम्मीद करता हूं कि आगे भी आप टेस्ट में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे, कोई टेस्ट छोड़ेंगे नहीं। सबसे पहले हमारे डायरेक्टर सर का लोगो, शिक्षा का अधिकार सभी को, पढ़ने का अधिकार सभी को। उसके बाद ये आप देख सकते हैं कि दस का दम का सेशन आपको दिख रहा है, और ये स्टेथोस्कोप है, ये वही स्टेथोस्कोप है जिसे आपको बहुत जल्द ही मेडिकल कॉलेज में जाने से पहले हमारी इंस्टीट्यूट की तरफ से प्रोवाइड होगा, अगर आप neet में सेलेक्ट हो जाते हैं तो। ठीक, और पेपर हमारा neet सोलह था। अब देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, during the process of primary treatment in a sewage treatment plant the grit soil particles and small. अब देखिए आपको पता है कि अब देखिए आपको पता है सीवेज ट्रीटमेंट, सीवेज ट्रीटमेंट में कुछ नहीं, सीवेज ट्रीटमेंट मैं क्या बता रहा हूँ, सीवेज देखिए सीवेज ट्रीटमेंट में भैया फिजिकल प्रोसेस भी होता है, केमिकल भी होता है, बायोलॉजिकल भी होता है, ठीक। अब क्वेश्चन आपका फिजिकल के रेफरेंस में है, फिजिकल। अब फिजिकल में दो बात, दो स्टेज थे। पहला एक था सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन, ठीक, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन, और दूसरा था सेडिमेंटेशन। तो इन दोनों में क्या होता था कि जो आपका ये ग्रिट है ना, ग्रिट स्मॉल पार्ट के स्मॉल, ये इससे रिमूव होता था, और जो तैरते हुए स्मॉल आपके वो थे, क्या नाम है, तैरने वाले पार्टिकल थे दूसरे वाले, उनको आपको सेडिमेंटेशन से ही निकाला जाता था, ठीक है। तो ये दो अलग-अलग प्रोसेस दिए हुए हैं, ठीक है। अब देखिए होता क्या है कि बच्चों को गड़बड़ ये लगा कि उन्हें लगा कि ये पूरा का पूरा ये दोनों इसमें आएगा, नहीं, इन फिजिकल में भी दो स्टेज, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन और आपका सेडिमेंटेशन। तो जो फ्लोटिंग डेब्रिस है, तैरने वाले पार्टिकल, फ्लोटिंग डेब्रिस, उन्हें सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन से हटाया जाता था, और जो आपका ये वाला ग्रिट स्मॉल पार्टिकल सॉइल, इससे सेडिमेंटेशन से, तो आपका क्वेश्चन इन दोनों के नहीं था, केवल ग्रिट के लिए था, इसलिए आंसर थर्ड गया। और बहुत से बच्चों ने चौथा आंसर क्यों लगा दिया कि उन्हें ये लगा कि केवल यही एक प्रोसेस है फिजिकल में, और उन्हें ये भी लगा कि दोनों के लिए हम दोनों इस्तेमाल करते नहीं, दोनों के लिए अलग-अलग है। बात को समझिए, फिजिकल में दो है, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन और आपका सेडिमेंटेशन, ये दो प्रोसेस हैं। तो सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन में हम क्या करते हैं कि फ्लोटिंग डेब्रिस वाले को हटाते हैं, और सेडिमेंटेशन में हम ये ग्रिट सॉइल पार्टिकल को रिमूव करते हैं। तो क्वेश्चन आपका सिर्फ इसके लिए था। हो सकता हो भविष्य में आपको क्वेश्चन मिले जिसमें कहा जाए कि फ्लोटिंग डेब्रिस हटाने के लिए क्या करेंगे, तो वो आंसर आपका पहला जाएगा, क्योंकि भविष्य में कुछ भी हो सकता है। पेपर बनाने वाला मैं ही हूँ, न जाने किस फुल सिलेबस के पेपर में आपकी मुलाकात इस सेंटेंस से हो जाए। You watching soon and again soon. Next question, first meiotic division and second meiotic division gets complete in which structure of the human female body. आपको पता है कि जो मियोटिक डिवीजन होता है उसमें फर्स्ट और सेकंड दो होते हैं, और ये दोनों अलग-अलग स्ट्रक्चर में होते हैं। फर्स्ट होता है आपका टर्सरी फॉलिकल में, ठीक है, टर्सरी फॉलिकल में होता है, और दूसरा होता है आपका सेकेंडरी oocyte में। कैसे? जब टर्सरी फॉलिकल में पहला मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होता है तो उससे बनता है आपका सेकेंडरी oocyte और एक हैप्लॉइड फर्स्ट पोलर बॉडी, ठीक है। ये दो चीजें फर्स्ट मियोटिक डिवीजन से बनती हैं, और इस सेकेंडरी oocyte वो स्ट्रक्चर है जिसमें आपका सेकेंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होता है, जिससे सेकेंड पोलर बॉडी सेकेंड पोलर बॉडी बनती है और आपका ओवम बनता है हैप्लॉइड। अब ये होता कब है सर जी? जब सेकेंडरी oocyte के जोना पेलुसिडा लेयर, लेयर पर स्पर्म जैसे ही टच करता है वैसे उसके अंदर एक सिग्नल जाता है कि तब जाके ये सेकेंड वन होता है। तो बोलते हैं कि before entry the sperm and before fertilization, मतलब स्पर्म के एंट्री करने के बाद और फर्टिलाइजेशन होने से पहले ही सेकेंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट हो जाता है। तो ये जोना पेलुसिडा लेयर पर जब स्पर्म टच करता है तुरंत ये आपका सेकेंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होता है, जैसे सेकेंड पोलर बॉडी ओम बनता है। तो क्वेश्चन आपसे था कहाँ कहाँ होता है, तो ये चीजें हैं सेकेंड आंसर भाई। ठीक, नेक्स्ट लिखा प्रोबायोटिक्स। बच्चे इसको एंटीबायोटिक्स से कोरिलेट कर गए, इसलिए उनका इन्होंने ये गड़बड़ा कर दिया कि सेफ एंटीबायोटिक है। नहीं, किसी चीज का सफिक्स क्या है ये इससे नहीं मतलब नहीं होता है। जैसे आपको पता है क्रोमोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, एलिरोप्लास्ट, प्रोटीनोप्लास्ट, ठीक है, एमाइलोप्लास्ट, लेकिन ऐसे ही होता है टोनोप्लास्ट। तो टोनोप्लास्ट कोई प्लास्टिक नहीं है, ये मेम्ब्रेन है। तो प्लास्ट जो होता है, अगर प्लास्ट एक सफिक्स है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको किसी से भी रिलेट कर देंगे। उस शब्द का मतलब क्या, ये चीज एंटीबायोटिक्स एक केमिकल है पहली बात, जो किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बॉडी से निकलता है और ये दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल कर सकता है या उसकी ग्रोथ को हिंडर कर सकता है, ये एंटीबायोटिक है। और प्रोबायोटिक्स जो होते हैं वो माइक्रोब्स, माइक्रोब्स जो फूड के रूप में यूज किए जाएं, जो एज ए फूड सप्लीमेंट हो, जैसे क्लोरेला, इस ये यूनिसेलुलर पर ही वैलिड है भाई, chlorella, spirulina, Methylophila, single cell protein, तो ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म पर वैलिड है। इस बात को समझिए, ये नहीं कि आप इसको मल्टी सेलुलर पर प्रोबायोटिक्स लगाएंगे। ऐसे जो लाइव जीवित हो माइक्रोबियल फूड सप्लीमेंट, जैसे स्पाइरुलिना, क्लोरेला, ठीक है, ये होते हैं प्रोबायोटिक्स। तो एंटीबायोटिक्स और प्रोबायोटिक्स दो अलग अलग चीजें, भले ही इनका सफिक्स कुछ भी हो। जैसे टोनोप्लास्ट एक मेम्ब्रेन है वैक्यूल की, जबकि एमाइलोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट, ठीक है, इलाइयोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, ये प्लास्टिड्स की टाइप होती हैं। बात को समझिए। तो ऐसे ही टर्म से कोई मतलब नहीं होता भाई, इसलिए बच्चों ने इसको सेफ एंटीबायोटिक लगा दिया। अब देखिए पूसा गौरव इनको स्वर्णिम, ये दो अलग अलग चीजें हैं भाई। पूसा गौरव जो है ये करण राई बोलते हैं इसको, ठीक है। तो पूसा गौरव, पूसा स्वर्णिम, ये दोनों को दोनों ब्रेसिका की वैरायटी थी। क्यों? तो जो ये पूसा स्वर्णिम है ये अलग वैरायटी है और पूसा जो स्वर्णिम है, ठीक है, तो देखिए पूसा स्वर्णिम जो है ये है करण राई, और ये डिजीज रेजिस्टेंस के लिए था। किसके लिए? डिजीज रेजिस्टेंस। और ये था व्हाइट रस्ट, ठीक। और जो ये पूसा गौरव है ये एफिड्स के लिए था, ठीक है, एफिड्स के लिए, और ये पेस्ट रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये पेस्ट रेजिस्टेंस की वैरायटी है तो दोनों ब्रेसिका की, मस्टर्ड की, लेकिन ये पेस्ट रेजिस्टेंस के लिए है और ये आपका डी रेजिस्टेंस के लिए करण राई है। तो आंसर भी फर्स्ट। तो मैंने जानबूझ के दोनों चार्ट से एक एक उठाया है ताकि आप लोग को लगे कि ये दोनों अलग-अलग वैरायटी है, नहीं, ये दोनों मस्टर्ड की या ब्रिस्का की ही वैरायटी थी, लेकिन इनका रेजिस्टेंस की टाइप अलग है। ये डिजीज के रेजिस्टेंस वाइट रस्ट के लिए है और ये पेस्ट के लिए, एफिड्स के लिए। आंसर will be first. अब लिखा how many are correct matching according to hormone and their target. आपको मालूम है कि अगर कोई एक हार्मोन है हमारी बॉडी में, हार्मोन, तो उसका एक टारगेट होता है। पहली बात क्या बता रहा हूं, टारगेट। और ये टारगेट सेल भी हो सकता है सर जी, ये टिश्यू भी हो सकता है, ये आर्गन भी हो सकता है, ठीक, सेल टिश्यू आर्गन हो सकता है। तो इसी रेफरेंस में क्वेश्चन है कि आपको कोई हार्मोन इधर दिए गए हैं इस कॉलम में और इधर उनके टारगेट आर्गन टिश्यू सेल दिए गए हैं। तो ऑक्सीटोसिन मायोमेट्रियम पे काम करता कब? पार्टुरेशन के समय। ये तो आप जमाने से याद करते आ रहे हैं सर, जमाने से याद करें चाहे पिछले जन्म से याद करें, याद हमें रहता नहीं है। समझिए इस बात को, इतना कुछ हमारे आसपास है याद करने के लिए, पहले उसे याद करें कि इसे याद करें, बात को समझिए। तो ऑक्सीटोसिन मायोमेट्रियम पार्टिशन में हेल्प करता है, इसी को आप चाइल्ड बोलते हैं। ये मायोमेट्रियम चूंकि स्मूथ मसल होती है, स्मूथ मसल पे ये कॉन्ट्रैक्ट करता है ऑक्सीटोसिन। एफएसएच आपको पता है ये गोनाडोट्रोपिन है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक। तो ये सर्टोली सेल पे काम करता है मेल में, और फीमेल में काम करता है फॉलिकुलर डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल होता है। जीएनआरएच ये हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, it is a type of neuropeptide, ठीक। ये न्यूरोपेप्टाइड है क्योंकि न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स होती हैं, हाइपोथैलेमस से निकलता है, और ये वो हार्मोन है जो एंटीरियर पिट्यूटरी पे काम करेगा और वहां से गोनाडोट्रोपिन की रिलीज को प्रमोट करेगा, जो कि आपकी क्या होती है, एफएसएच और एलएच। तो आपसे पूछा जाए कि एफएसएच एलएच निकलता कहां से, एंटीरियर पिट्यूटरी, और निकलवाने के लिए हार्मोन कौन सा है, जीएनआरएच। तो एलएच का काम मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल पे होता है, क्यों? क्योंकि ओव्यूलेशन जरूरी है भाई, और ओव्यूलेशन मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल से ही होता है। एलएच जो होता है मेल में, वो सर्टोली पे नहीं काम करता, वो लेडिग सेल पे काम करता है, या इसी को आप इंटरस्टिशियल सेल कहते हैं, ठीक। तो एलएच जो होता है वो सर्टोली पे लेडिग और इंटरस्टिशियल सेल पे काम करता है, और फीमेल में जो काम करता है वो मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल पे काम करता है। तो एलएच एफएसएच क्या है, ये गोनाडोट्रोपिन है, और जीएनआरएच जो है गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन है जो हाइपोथैलेमस से निकलता है, ठीक है। तो इसमें आपको हमें एक दो तीन चार दिख रहा है, ये पांच वाला गलत है। आपसे पूछा गया था करेक्ट हमारा चार यहाँ है, हमारा चार ये नहीं होगा भाई, ध्यान रखिए। अब देखिए next question, which of following statement not correct according to given diagram. सबसे पहला काम डायग्राम पहचानिए, ये टेस्टिस में उपस्थित सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल का सेक्शनल व्यू है। क्या है भाई ये? ये सेक्शनल व्यू है, मतलब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का ये सेक्शनल व्यू है जिसमें कुछ अलग-अलग प्रकार के सेल दिखाए गए हैं। तो सबसे पहला काम सबको पहचान लेते हैं भाई, ये जो, ये जो ए वाला है ये आपका प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है बिना किसी शक के, ठीक। और जो ये आपका सी दिख रहा है ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है, ठीक। और ये जो आपका बी है ये सर्टोली सेल है, और जो डी है ये स्पर्मेटोगोनियम है, ठीक, स्पर्मेटोगोनिया। ये चार आपको मिल गई। और आपको मालूम है कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट ये डिप्लॉयड होती है, इसमें 46 क्रोमोसोम होता है और इसमें फर्स्ट मियोसिस होता है। क्या होता है इसमें? फर्स्ट मियोसिस। और सी होती है, इसमें 23 क्रोमोसोम होता है और इसमें सेकेंड मियोसिस होती है, ठीक। अब सर्टोली सेल जो होती है ये डेवलपिंग जर्म सेल या मेल जर्म सेल को क्या करती है? न्यूट्रिशन। तो यही है स्पर्मेटोगोनियम, ठीक, डेवलपिंग जर्म सेल या मेल जर्म सेल को। तो इतनी इंफॉर्मेशन मिल गई कि इसमें 23 क्रोमोसोम है, इसमें फर्स्ट मियोसिस होगी, इसमें सेकेंड मियोसिस होगी, ये इसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा। अब देखते हैं कि इतनी इंफॉर्मेशन के बाद इनमें हमारे सेंटेंस में हमारा आंसर कहाँ फिट बैठ रहा है। तो देखिए भैया, मैं फिर से कह रहा हूँ, सबसे पहला काम आप एक एक जो डायग्राम दिए हैं उनको प्रॉपरली पहचाने कि ये क्या है, क्या इनका फंक्शन है, क्या इनका रोल है। बात को समझिए, ठीक। तो हमें दिख रहा है कि 40 क्रोमोसोम प्रेजेंट इन ये तो हमें सही दिख रहा है, मियोसिस फर्स्ट इन ए ये भी सही दिख रहा है, लेकिन मियोसिस फर्स्ट इन सी नहीं भाई, मियोसिस सेकेंड। बात को समझिए, इसलिए गड़बड़। और B provide to nutrition to D, तो आपका ये थर्ड आंसर, ठीक। तो सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, सबसे पहला काम हमें ये करना है कि हमें इस डायग्राम को प्रॉपरली आइडेंटिफाई करना है, उनके अलग-अलग सेल को, उनका क्या काम है, क्या रोल है, कितने क्रोमोसोम है, कहाँ क्या होता है, ये सब कुछ जानना अति आवश्यक है। आगे बढ़ते हैं। लिखा with the following statement about morula in human. आपको पता है माउला जब मोर देन 16 सेल के आसपास हो जाए, ब्लास्टोमियर 16 सेल, आपको मालूम है कि ये एक जायगोट है, ये एक जायगोट है टू एन, इसमें 46 क्रोमोसोम है। और आपको पता है कि सेल डिवीजन, सेल साइकिल का जो चैप्टर था, उन्होंने ये बात लिखी है कि cell division is a highly coordinated, अ, क्या नाम है, प्रोसेस है, जिसमें एक सेल से नई सेल बनती है तो उसमें जीनोम इंटैक्ट के बिना जाना चाहिए, मतलब जीनोम डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। जितना क्रोमोसोम, जितना डीएनए एक सेल में था उतना ही उसके प्रोजनी सेल में या डॉटर सेल में जाना चाहिए। अब क्लीवेज क्या है सर जी? क्लीवेज भी एक प्रकार का सेल डिवीजन है, टाइप ऑफ सेल डिवीजन। तो जब सेल डिवीजन की ये टाइप है तो सेल डिवीजन के जो फंडामेंटल रूल्स थे सब इस पे लगेंगे। अगर मैं एक सेल से कई सेल बना रहा हूं तो जितना क्रोमोसोम इसमें जाएगा उतना ही क्रोमोसोम इसमें जाएगा। अगर इसमें टू सी डी एन ए है तो इसमें two C D N A, two C D N A. बात को समझिए, ये फंडामेंटल रूल्स है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि एक भी सेट क्रोमोसोम का बढ़ा घटा एक भी क्रोमोसोम बढ़ा घटा, एक भी बेस पेयर ऊपर नीचे हुआ तो सिंड्रोम आएगा, म्यूटेशन आएगा, बीमारी आएगी। और सेल कभी ये नहीं चाहेगी कि हम कोई भी ऐसा काम करें जिससे हमारी आने वाली डॉटर सेल बीमार हो। क्यों? क्योंकि यही जायगोट से जो मामला बन रहा है, आगे चल के थ्री जर्मिनल लेयर बनेगा, आगे चल के आर्गन बनेगा, टिश्यू बनेगा। तो अगर यहाँ डिस्टर्बेंस कोई भी हुआ, म्यूटेशन कुछ भी, कोई भी जीनोम डिस्टर्ब हुआ, तो पूरी बॉडी में वो बीमारी आएगी। तो बात को समझिए, तो कहानी यही शुरू होती कि ये है क्या क्वेश्चन। मैं क्या कह रहा हूँ, ये एक सेल है, 46 क्रोमोसोम टू सी डीएनए है, और जितनी सेल बनती है उसमें भी ये कहानी है। तो देखिए ये एक सेल है, अब मैं इसको थोड़ा बड़ा करके बना रहा हूँ, इसमें है 46 क्रोमोसोम मान लीजिए और डीएनए टू सी। अब अगर एक, अब इसमें क्या होता है कि अंतर कि इसमें एक से नॉर्मल जैसे सेल बनती है ना माइटोसिस में, कि दो सेल बन गई, फिर दो से चार बन गया, ठीक, दो से चार बन गया और चार से आठ बन गया, ये तो आप नॉर्मली पढ़ते आए हैं, ठीक, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होगा, यहाँ एक से ऐसे दो बनेगा, फिर ये आगे बढ़ेगा तो ये चार बनेगा, फिर ये और आगे बढ़ेगा तो इसमें आठ बनेगा। मतलब एक ही सेल में जो उसका साइटोप्लाज्म था, साइटोप्लाज्म वो अलग-अलग डॉटर सेल में बढ़ता जा रहा है, ध्यान से देखिए। लेकिन इसमें भी 46 क्रोमोसोम है, इसमें भी 46 क्रोमोसोम, अगर ह्यूमन की ही बात करें तो, और इसमें भी two C D N A, two C D N A, two C, two C, इसमें भी two C D N A forty six, two C D N A forty six. अब देखिए यहाँ पर एक सेल है, इसमें साइटोप्लाज्म पूरा एक सेल में डिस्ट्रीब्यूट है, क्रोमोसोम इतना। अब यहाँ दो सेल बनी तो एक सेल का साइटोप्लाज्म दो सेल में बढ़ गया, दो सेल का साइटोप्लाज्म चार में, चार का आठ में, आठ का सोलह, और सोलह वाला ही आपका मामला। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि इसमें जायगोट, अभी ये जायगोट है और ये अनक्लीव्ड है, अभी इसमें क्लीवेज हुआ नहीं है, बात को समझे, ये अनक्लीव्ड जायगोट है। और अगर आप इसका कंपेयर 16 वाले से करें तो हर एक सेल में तो आप ध्यान से देखिए क्रोमोसोम का नंबर, डीएनए का अमाउंट सेम है, लेकिन साइटोप्लाज्म पर सेल घटता जा रहा है। क्यों? एक सेल में है तो पूरा साइटोप्लाज्म है, अब वो आधे आधे में बटा, और फिर वो चार में बटा, आठ में, सोलह में बटा। तो question it has almost equal quantity of cytoplasm, ठीक है, as an uncleaved zygote but much more DNA. क्यों? क्योंकि मामला में अगर 16 आपके सेल मान लो बने तो 16 सेल में 46, 46, 46 क्रोमोसोम होंगे, टू सी, टू सी डीएनए होंगे। तो इसीलिए लिखा मच मच मोर डीएनए। क्यों? यहाँ केवल टू सी डीएनए है और वहां 16 सेल में टू सी डीएनए है। बात को समझिए, लेकिन साइटोप्लाज्म उतना ही है। ये है कहानी इसकी आंसर के लिए फर्स्ट। तो इसको यहाँ समझिए कि ये नॉर्मल माइटोसिस नहीं थी कि एक से दो, दो से चार, चार से आठ सेल बनी है, इसमें एक ही सेल में बढ़ता चला जा रहा है। तो मतलब हम क्या कर रहे हैं, अभी हमारे पास 46 या टू सी डीएनए था, अब हमारे पास 16 इंटू टू सी डीएनए, लेकिन साइटोप्लाज्म उतना ही है। तो ये लिखा है कि it has almost equal quantity cytoplasm as an uncleaved zygote but more DNA. Answer will be first. अब देखिए which one of following is not extra embryonic membrane. Extra embryonic membrane आपको पता था तीन थी, पहला था एमनियन, ठीक, उसके बाद था कोरियन, उसके बाद था एलेंटॉइस, और चौथा था भैया ये सेक, योक सैक। ये आपके एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन थे। क्यों एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक थे? क्योंकि एम्ब्रियोन के पास, एम्ब्रियो के पास अपना खुद का होता। ये बने ही क्यों? इन चारों मेम्ब्रेन्स का निर्माण हुआ था for proper development and protection of developing foetus. भगवान ने डेवलपिंग फीटस को ह्यूमन में एक व्यवस्था दी कि भाई ये चार चीजें स्ट्रक्चर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन दिए और इनका एक पार्टिकुलर फंक्शन है, ये मैकेनिकल सपोर्ट देता है, ठीक, ये मैकेनिकल सपोर्ट देता है, ठीक, ये कोरियान न्यूट्रिशन देता है, ये एक्सक्रीशन में हेल्प करता है, ठीक, और ये आरबीसी प्रोडक्शन, आरबीसी या एरिथ्रोपोएसिस। आपको मालूम है कि आरबीसी बनने के कई प्लेस हैं, लीवर में बन सकता है, बोन मैरो में बन सकता है, और योक सैक में, तो एम्ब्रियोनिक कंडीशन में यहाँ बनता है, बात को समझिए। तो आरबीसी या एरिथ्रोपोएसिस में, तो ये एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन का अपना एक पार्टिकुलर फंक्शन है, एमनियन मैकेनिकल सपोर्ट है, कोरियन न्यूट्रिशन है, और एलेंटॉइस एक्सक्रीशन है, योक सैक में आरबीसी या एरिथ्रोपोएसिस है। तो आपसे पूछा गया था, क्वेश्चन इनके फंक्शन पे नहीं है, इनमें से कौन एक्स्ट्रा नहीं है, तो ये सभी हैं, इसलिए आंसर will fourth. अब देखिए how many matching are correct है। आपको पता था माइक्रोब्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म दो अलग-अलग चीजें हैं, ठीक है, जो नेकेड आई से जनरली ना देखे जा सकें, नेकेड आई से, वो सब माइक्रोब्स हैं। इसमें लिविंग और नॉन लिविंग दोनों आएंगे भाई, लिविंग और नॉन लिविंग दोनों, और इसमें केवल लिविंग होते हैं, वो लिविंग जो नेकेड आई से ना देखे जा सकें, तो ठीक। तो आपके क्वेश्चन माइक्रोब्स तो माइक्रो प्रोटोजोआ भी होगा, बैक्टीरिया फंजाई भी होगा, वायरस वायरस होगा, प्रियॉन्स होगा, ये सब होंगे भाई, A B C D, answer will second. तो माइक्रो वो लिविंग जो नेकेड आई से ना देखे जा सकें माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और वो सारे के सारे चाहे वो लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो, तो माइक्रोब्स का टर्म वायरस के लिए तो है, लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिज्म का टर्म नहीं है वायरस के लिए, बात को समझिए। तो वायरस, वायरस ये तीनों आपके माइक्रोब्स हैं, ठीक है, और माइक्रोब्स हैं, लेकिन ये तीनों माइक्रोब्स भी हैं और माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी है, तो ये चारों सही है। अब देखिए through meristem culture we can produce virus free plant, और रेट आप देखिए, जैसे सपोज है आपको पता है ये एक वायरस है, ये किसी होस्ट में गया और ये इन्फेक्शन तब तक नहीं दे सकता जब तक किसी होस्ट के, जैसे मान लीजिए वायरस है, ये इसका जेनेटिक मटेरियल है, जब इसके सेल के अंदर इसका जेनेटिक मटेरियल इंटर ना कर पाए, इंटर किया तो ये इसकी होस्ट के जीनोम से, ध्यान से देखिए ये होस्ट का जो क्रोमोसोमल डीएनए है इससे ये इनकॉर्पोरेट होकर अपनी कॉपी बनाएगा, और जब कॉपी ढेर सारे वायरस के पार्टिकल बन जाएंगे तब वो अपना सिम्टम अपीयर करता है, that is infection and then symptom appears, ठीक। अब अगर कुछ कंडीशन कुछ ऐसे बने कि ये एक वायरस है और ये सेल के अंदर इंटर ही ना कर पाए, मतलब सेल इतनी तेजी से डिवाइड कर रही है कि वायरस के मल्टीप्लिकेशन तेज है, तो जब सेल के अंदर इंटर नहीं कर पाएगा तो इन्फेक्शन नहीं काज कर पाए। इसीलिए जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं उनका रेट ऑफ मल्टीप्लिकेशन डिवीजन का बहुत फास्ट होता है, वायरस से भी तेज, तो वायरस सेल में इनकारपोरेट नहीं हो पाता और जब इस सेल के अंदर इनकारपोरेट नहीं हो पाएगा तो इन्फेक्शन नहीं काज कर पाएगा। इसलिए ये वायरस फ्री प्लांट बन सकते हैं। Through meristem culture we can produce virus free plant. तो rate of cell division of meristematic tissue is faster than rate of virus multiplication, सही है, ठीक है। तो वायरस इस सेल से इनकारपोरेट नहीं कर पाता, इनका डिवीजन बहुत फास्ट होता है, ये फोर्थ आंसर, ठीक है। तो प्यारे बच्चों हम लोग का सेशन यहाँ से खत्म हुआ और मेरा सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। टेस्ट में बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए, टेस्ट पर्याप्त है आपके सिलेक्शन के लिए। और प्यारे बच्चों जो भी हमारे सीनियर साथी शैलेंद्र सर, सुधीर सर ने बताया या पढ़ाया उसको बिल्कुल ध्यान दीजिए, वो लोग चैप्टर्स के आसपास बारीकियां ही बताते हैं, ठीक है। Thank you for watching the video, okay thank you. और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें भाई। और ये देखिए बटन लिखा हुआ है, इसको यूट्यूब पे जा करके जरूर कमेंट बॉक्स में जरूर करिए। Okay thank you for bye bye.